आपका नेश्ट वीडियो में तो स्वागत है पहला वीडियो आप लोगोंने देख चुका हो पहला वीडियो में आपको च्टर्ट किया था चेप्ट थोस वस्ता उसमें से आपको थोस वस्ता क्या होते ही इसके बार भी बताया है उसके बार किष्ट्री खोस, खोसो असको दुभावों माटा रहा था, किष्ट्री खोस और आप किष्ट्री खोस, किष्ट्री खोस बताया और आप किष्ट्री खोस, उसके बार आपको में किष्ट्री खोस पढ़ाना इस्टाट किया था, किष्ट्री खोसों का वर्गी करण इसके बारे में बात किया थी पीछले मिलीव उत वजी कमों किया चार था पहला था आड़ी को सूसरा था सासर्य को सूस तिस्टब आइने को और चौत था बस यहां तक आपको हम बताया है आज आगी किस्टी थोस आपको पता होगा किस्टी फोस क्या हो जिनका आएकन मुदा का जिए निस्टे बता है अब बास करते है किस्टल जालक होता क्या है विदी बे ही और किस्टल जालक उसे करते है किफ करम निंष्चीत करम में वह सकते हैं जालक क्या चले रहते है उसकी एक यूनिट होगी, जिससे वो मिलकर बना होगी, प्रतेख किस्टल चालक में उसकी एक यूनिट होगी, जिससे वो मिलकर क्या हुआ, बना होगा, तो उस यूनिट को क्या होते हैं, एकक उच्टिका, आपने अपने घरों में सब्सक्राइब देखते होगी, हम आपको कि इसनुन इसनु कὶ बादां तुकिस्टाट की हैं पिलियू में आपको क्स्ट्रीस göstож का वर्धी करन्द कितने वाओं में किया गया था प्रफ्रेंबूब करन्द करन्द्द्द्द्द का छी सार अज़िशमया यरे करन्द्द्द्द्धगक्रvens कि देदेते देधा क्रिष्टल के बात करते हैं, हम क्रिष्टल के बात में आपके बात करते हैं, आपके बात करते हैं, क्रिष्टल जिसके बात करें, क्रिष्टल आप काउं के अखरों में लेते हैं, जिसे सब के धर में दिवारे बढ़ेंगी, मकान में बना है, तो एक मकान की दिवार को बनाने पूरा crystal हो दिवाल क्या हो एक crystal हो ठीक और उससे पहति इट क्या हो एक unit जिसे हमको हिंदी में बोलते हैं एकद कोष्टिका क्या बोलते हैं एकद कोष्टिका ठीक तो एकद कोष्टिका क्या है पृते-test क्या हमको आपस में बन्रे एकद कोष्टिका हो दो बन्रेज में वाला जो जयलता है वह क्या है क्रिष्टन जालत कहता है है कुटिक कोष्टिका में एककष्टीका की दूरी जो होती है क्या उती डी सेट यह झाले हैं तो यह जो सेड़ी बराबर है तो उसकी एक एड क्या हुई, एक गोश्टिका हुई और उससे जो दिवाल बनी, उसको हमने क्या बोल गया, क्रिस्टल बोल गया, या क्रिस्टल जारा लोगा, एतने चीज़ आपको समझने हैं, हम आपके पास, हमारे पास एक छोटा सा क्यूविक है, यह आफ देखते हों, इसको आप लोगो सेट करते होगे, अच्छा लगता है, अच्छा गेनी है, ठीक, खेले में मदाल भी आता है, इसमें आप देख रहे हैं, एक ऐसा है, कैसा है, क्रिस्टल जालग के लगते है, इसका एक फाग उसा हम देखे, एक फाग जैसे ही एक पाड, इतना, ये क्या है, इसकी एक यूनिट, यूनिट सेट, जिसे हम बोलने हैं, क्या है, एक पोष्टिका, ये एक पोष्टिका है, ये एक पोष्टिका है, ये एक पोष्टिका है, ये एक पोष्टिका है, सारी सेम गादी पोष्टिका मिलतर क्या है, एक क्रिस्टल जालग का इस क्यूबिक का न तो एक कोर्टिका में हम बात करते हैं किस्ञका जालग इसके अब प्रते इसके जालग ने एक कोष्टिका होती है त्थिक आप बात आपकि फोड़ा के कुछ गुर पढ़ लेते हैं, जुकिस्था जालत हैं, तो जालत का प्रतेक बिरू, प्रतेक ओनदALK जालत इसे कालते है, जालत स्थल कहलते हैं ठीच और प्रते जाली एक अव्वी कड को मेलकभा है, क्या प्रतर सिस्क खरूright में जभी जाल इक अववी कड यह जह को पर्माण आड़म यह आया आयन परमाण और आयत होते हैं वह जालता इसमें करते हैं कि यह होगे अब हमको एका कोच कहां हमें कि पोच का एक कोच मैंने है सब्सक्राइब है योनिट से यूनिट से यूनिट से यूनिक से बना होता है उसका एक भाग क्या क्या लगता है एक कोस्ट का क्या लगता है या यूनिट सेल कहते हैं तो ते किस्टर जालत का एक भाग या एक पार्ट जिससे किस्टर जालत मिलकर बना होता है उसे यूनिट सेल कहते हैं टिक आप यूनिस हे रहां माल नाते ये पूरा यूनिस हे शै रहें अपको ढ़ी पीसके नग नइ यहीं फट्वरा कमाल के चलते ही है क्या यूनित से यूनिट से लिए किसा है नहीं टू दाफ्डिंडंस है या त्री डांस है मतलब 2d या ct मतलब इसमें अच्छों की संख्या कितनी है दो है या 3 आप अभी तक पढ़ते आ रहे हैं जो मेंस के बच्चे होंगे उनको तरदी नहीं होंगा इसे एक x-x होता है एक y-x होता है और एक z-x होता है इसी को हम बोलते है 3D 3D dimensional set 3D dimensional set और जिसे एक y-y अच्छे तो यह 2D dimensional set पूर ग्यादी से समझ सकते हैं 3D dimensional set को समझने में दिक्कत होती लेकिन हम आप तो पूरी कोशिस करेंगे अच्छे समझा के तो बाग करते हैं 3D आप कैसे पता चला है 3D आप के धरों में कमरा बना होता है आपके अपने कमरे को देखें कमरे को देखें कमरे में एक दिवाल का कूना देखें उस कूने से त सच्छे लेकर अगरे किज्धार और उपर यह अफर पर तो एक मानित बाइल यह जाट तो इसी तरह से हमाना क्यूबिक के साथ, क्यूबिक के साथ, फिरी रैमेंस्ति इसे मास पेंसे यह क्या हो भागा? देश्टर देश्टर इसका जरसा चलिए तो यानि आमारा एक कुछ तेश्टर जाक्षिन में इसके तीन डारेक्षिन होती है है तीन के लिए लोगर फर्स डारेशन सेकेंड डारेशन और थार्ड तो यह तीन डारेशन आप इसमें बात करते थोड़ी चीछ और समझें कैसारी क्योब के रूप में चीषम वे रूप में चीषम के रूप में किनारे कोने किसे करते हैं और कोने कि मतलब फैस, किनारे मतलब साइड और कोना मतलब सेंटार साथ, बिन, ठीक, तो कोने कितने होते हैं, किसी क्यूबिक में, फलक कितने होते हैं, किसी क्यूबिक में, और किनारे कितने होते हैं, किसी क्यूबिक में, आपको हम इसमें अभी ग्यस करके, आपको गिनाय हैं, ठीक, त ऐसा चित्रा आप में बनाव बनाते हुए अब सिर्ण कोने कितने है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आफ़, तोटों कितने कोने है आथ मतलब कोनों की परवाज़ा कि हम बोलें तक सीधा सर बढ़ते हैं कितने कोने है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 मतलब जब दो लाइए आपस में किसी बिन्द पर तीन है 1, 2, 3, 1, 2, 3 किसी बिन्द पर मिलती है तो उससे परने वाड़ा वो बिन्द क्या चलाता है? कोना चलाता है इस तरह से टुटे कितने कोने हैं? आठ कोने हैं कितने कोने हैं? आठ कोने हैं एक, दो, 3, 4, 5, 6, 7, 8 कोने हैं हज़रा तीनी तीन भी लाइए रेखाएं आपस में किसी एक बिन्द पर आकर मिलती हैं तो वो बिन्द क्या पर रखता है? किसी क्यूबिक में बात में करें, थिक तो कितने टूलब और कोने होगे आड बात कर दें फलक, फलक मतलब उपरिस संथा किसी किष्ट चालक की एक संथा क्या कहला थिक है फलक की बात में जैसे यह संथा चार होगी बिश्की ये सता क्या है फलक तिक तो एक फलक दोगी तीन होगी चार होगी पांच होगी और छे होगी टोटा किसने फलक होगी छे होगी मतलब किसी यूबिक में कोने कितने होगी आठ फलक कितने होगी छे होगी आठ फलक कितने होगी छे ठीक है और पास पर किनारे कितने होगी किनारे मतलब जब दो फलकों के बीच की रेखा एक फलक ये और एक फलक ये इनकी बीच की रेखा को क्या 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 1, 2, 3, 4, 5, पीछेगा, 6, 7, 8, इतने के लिए हो, 9, 10, 11, 12, टोटे किनारे किनारे किनारे, 12, इतने 12, आपको फिर से एक पार किनारे किनारे, ये फ़लक, ये फ़लक और ये फ़लक, दो फ़लकों के लिए पीछ का रेखा किनारे, इसको क्या आपको से लिए हो, 10, 11, 12, इतने 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, टोटे किनारे, तो ुथे में की आरे कितने होते हैं बारा बाते हैं टो इसी तरह से इनको ब्रफी कणंद किंत कीया है यस्तरच घंए को सिर्फ को और से घंए को सिर्फ come को एको सिर्फ जटाएं इनको दो बासंसें एक फट्स क एम पहला है आज देखार क् है और दुद्रा है केंज में एककस बोच जाए पहला बोचा है पहला बोचा है एक पोच जीखास दुबक माटा गया है अगया कोज को बहुत दुद्रा है कैंज में एककड्र कोश डाया फुस्का है केंज में एककड्र कोश जाभें बोच जाङ्आ गजाओ इसको कोटे हैं है सूशंद हिए किches या अज बॉष्ट का करन में जिन बैसि को मांते है और सब्सक्राइब कोणों पर कुछ देरे देधें वे एक एंसकानैं जाति हमाद कोष्कानय करते हैं अजनने आज फूच каких कि डूपश्का में जो आप हैеж क्यों पर क्ममें जो ल undergraduate कोई ह्रोनों पर करट में अब झूर पर परस्टित रहते हैं तो आउत इकत रहते हैं जिसे हम इन एक जिसे हम यहां इतने में यूत्स जैने इसमें इसमें एड़ा जो तीन न्याट ना आता है आई अुआ हिसे आढया है कि मैं तो हमारी परमान है तो कहां पर थैसे में कोनहों पर अब यह कंड में नrobi कटी है अब ही पर्मान मीन अधिक ब्स्ति का सब्ष्ट ही यह हो फही हिता है, आजै रहे हो इसे मातको, गएर अभने, क्या यहँ हो नियुत है शक्तिंदर के खोलगया जो कोनों के अंतरिकि किसी मिंन्दु प्रक पिंदू या एक और पिंदु इसमें एक ये जगा दिखाए है, इसमें लिखुट का इडिए है, तो इसमें जोगा है, ये क्या है, कोनों को छोड़कर किसी अनी जगा या अनी फलक पर दिख रही जाती है, वो क्या रहती है, केंद्रिस एका पूर्च का, किसी केंद्र पर, कोनों के अत्रिक्त किसी केंद्र पर, मैं भुला अभुई कार, इसमें लिखाए है, अभुई कार, कोनों के अत्रिक्त, कोनों के अत्रिक्त, कोनों के अत्रिक्त, किसी केंद्र पर इस्तित रहते हैं क्या केंद्र एकप कोष्ट का कहलाती है क्लियर होगा मतलब अब इसको तीन भागों में बाटागे इतने भागों में तीन भागों में पहला है अन्ता केंद्र दूसरा है फलक केंद्र एकप कोष्ट का और तीसरा है अन्ते केंद्र एकप कोष्ट का पहला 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 अन्ता केंद्र एकप कोष्ट का के अंद्रे एकर पोष्चिता दूसरा है फाला के अंद्रे एकर पोष्चिता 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 की साख पहुछ का दुस्रा है गिंद्र देगर अब तीरों के वारे पीज़ेंगे इस्के पाइठ है अंताथ केंद्र देको कूछ का ओआ थे के तो को Oh केंद्र केंद हुब ऊपस्तीत होगे पर मायं करकेंग केंद्र को किसी विंदेट पर उपस्तीत ऑवेड में कड 있게 करने को कोम थो हें जो हो किसी ऑने और अंदर किसी केंदर पर केंदर आपसित रहें तो उससे बन्य वादा जो पुछ का ऊब रोगी अंदर केंदर एक पूछिए इसी यह देखों यहां कि ते को ऩह द वी गरें बिझें दो वर ना और केंड आफ क Wenya 5,v6,v7,v6,v6,v6,v7,v7,v7,v6,v6,v8 केंडरे वो केंडरे हैं जंप मैं normire, ठिक एक इन्दर है आप ने वोने हो और इक केंडर, टीं जंप से इमादफ केंडरे लारे ह। सब्सक्राइब सब्सक्राइब अंता केंजें एक पोष्ट का इसे पोष्ट एक ते इसे पीदिशन पूष्ट से इसमें चुले रोता है? कोई प्रॉलम हो तो दूसरी बात विते हैं फॉल अकेंजे को पोष्ट हो फलक के लिए इंगे कोनो के अर्थे चोड़ कर किसी भी पर एक कोश्चिका या वियुशन में उपस्षित पर्माण या पांड़ आयन हो कहां पती रहें फलक पर उपस्थिया प्र दे जिसे इसमें इस फलक पर पर पते हैं जैसे इसमें बाज करदें ही यह को ने यह उना यह उना इसके बीच में यहां पर तो उसकों प्लावाण सम्क का प्लावर। याक ऊद है कि अ क्या अगal चैन। ये तो हिंक एन है रामचा चाहिते कॊहने मी पितना हुठा। तो फिर्माणा क्या चैन प्लावर पनना हुठा। तो यह इस एक बीट बनीगा, तो यह फलक पर यहां पर यहां पर प्रोस करेंगे, तो वो क्या एक है कि फलक एक पोस्ट का क्या है मतलब केंद्र के अलाव या केंद्र के अतरियत किसी फलक पर उपस कि लेते हैं तो वो क्या चलाते हैं फलक केंद्र कोश्टका कहलाते हैं अब बात करते हैं अंते केंद्र केंद्र कोश्टका अंते केंद्र पुष्टका का सीधा सब मत अर्थ है, इन दोनों को एकाद में लाता है, कोई एकद पुष्टका या कोई इनिट से जिसमें अभी कड कोनों के अत्रे किसी केंद्र पर और किनी दो फल्कों के मद्र, किनी दो फल्कों के मद्र बीच में उपस्तित रहते हैं, उ करते हैं अंते केंदित एकर कोश करें इसको क्या बोस्ते है फालक केंदित एकर कोश करें इसको बोलते हैं और इसको बोलते हैं आर केंदित आर एकर कोश थीका ओके इतनी चीज़ आपके क्लियर होगे किस्टन जालत किया है जब किस्टन जालत के वाद को हमें तो यह उसिक रन के र想 drives कर दो थका आज तरय कोई करना रहा ऑब कहीं दोर्श लाता है कोनों के अत्रे कोई पर्माहड़ों या आया आया खिंद हो बुदम इसके अंतलrator हमें थे अंता केंड़ कोश्च का फलत केंडने कोश्च का और अंते करेंश न रहे से कोनों के अध्रिक कि सेंटर में प Wisconsin ओक है कौनों के अध्रिक किसी पन परफिते हैं तो का नियूँन परफित रहते हैं अन्ते के लिए कोस्टी का जब कि ला देखके अन्ते के लिए कोश्टा में आविरे कोणों के अत्रिक तो जो फ्लोकों के मद उपस्थी रेता है व्या क्या से राता अंते के पुछ क्या पूछता दें अब इसके बास हम बढ़ते हैं है अब 3 दें आप सेंतक Tibundis एकथ बढ़ना आदे का गुछatif का। जुसरा पलना ही और तुसरा आप पलन अंते के इसको पढ़ते हैं आज एक पूछ का लंड़ा के लिए करों की संख्या निए आवी करों की संख्या निए आवी कर इसमें आज को पूछका निए परमाद कितने हैं परमाद या आड़ या आएंट कित हैं आज हम सीधा समय इसे परमाद बें तो परमाद इसे लिए आएंट में आट बीड़ने तो अम इसे से थोड़ा तो अभ़ अवाई का ठीकाला से एंगे आए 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 ने चौपिक है इसको एक एक यडिगर कोष्ठिका में अवयवी कर्मों की संख्या थी संख्या इसमें पहला पढ़ रहे हैं आज एकर सोष्ठिका पहला पढ़े हैं आज एकर कोष्ठिका आज एकर कोष्ठिका थी आज एकर कोष्ठिका में बात करते हैं पमदल्चित बनाओं आज एकर कोष्ठिका अविकर का कितना उभाग हो होगा एक अविकर का कितने फागं मानल्ल 8 कोने है एक अवज कर्ण कितने फागं से खिरा रहे है एक पर हिया गिरा लेगा, clear है, एक कोना एक दो थी, आठ कोनों से गिरा लेगा, यानि एक कोना आठ कोनों से गिरा लेगा, तो आठ कोने किते कोनों से गिरा लेगा, उस मुट्टिप्लाइ करते हैं एक बटे आठ से, एक कोना उसके आठ गादों से गिरा लेगा, तो इसलिए इसके लिए क्षिके कमcessors काड़े administration आए इस कोष्टिकामें एक कोष्टिकामें अवड़करों की शक्रिया थिस्थ कोष्टिका में अवर रहची कोष्टिकामें कितने कोनें प्रते कोना कितने कोनों से घिरा होगा एक बढ़ी आच से घिरा होगा आटम का से घिरा होगा है ऑगर हम और इस एक अपोस्ष्टका को जिसमि हम यह हैं इसकी आठ पूणों को माला गला खागों बाटाएगे तो उसका एक पूने का भाग्व हो जो कितना होगा एक बटे आठ का आठ पाग होगा यानि आज ही को उसना अवभी करूण की संख्या का मास होगा आट रोने हैं और एक होना इन बटे आट फाक से ज़राग बुड़ा है घिरापका है तो उसकी संख्या जितनी आज़ेंगे एक यानि अवगी कर्मों की संख्या जितनी होगी यहां पर एक परमाप अब उसी तरहें बात करतें दूसरा डाफिक यह तरहां अंता के निदेगें कोश्चिका अंता के उच्छे का में आठ वोगी हैन्तोस58 में एक हो प्रते कोने का तो उसके लिए प्रते कोना केली प्रते कोने केली अव कोरों किसी अपने हो कि कोरों की संख्या बरावब कितनी हो और प्रते कोने के लिए आटप प्रते कोने मों पते आजसे गराक सेग़ है कैंड क्यां उसके कैन Gegen किसी सिंगर हो किसी संटर एं रखंट की संख्या है एक एक केर्णों है, अवो एक कि पर मांळ से किरा हुद्ध, है एक किरा हुद्ध इकेर इए कि शेके आगला कुईव और शुर्ट कुईव खोगका, तो खोगका, तो खोगका था आप दिसरा बात करते हैं फ़ल केंसे इनकर कोस्ट का फ़ल केंसे . एंकर कोस्ट का फ़ल केंसे निर्ट कोस्ट का तो फलक केंदी एक पोष्ट का यह है हमाने उसे बराओंगा तो देखो फलक केंदी में आठ कोने होते हैं और प्रतेग होना एक कोने का एकटे आठ को भाग लिए होगा या खेरा होगा ठीक और उसके बलाफ फलक, परतेक unit share में कितने फलक होते हैं 6 और परतेक फलक में 6 होते हैं एक फलक का कितना खाग लिए उपरो जैसे वहां देट ही है हम आपको दिछा लाज़ा है ठीक, 8 गोने हैं प्रतेक वोना आठ पुर्णों का एक बड़ा आठ वाधार विया हुए उप आप बात कर दें फलक फलक खमारे कितने पुड़क छे वन तू थी फो फाइफ से और प्रतेक फलक कितने छे हैं और एक फलक जो यए पुरा फलक है उसका कितना भाग लिया हुआ आधिorrow जाए पी और इसका लिया हो तो फलक के लिए कोश्टा करनों के लिए केले और यह कृण की कि संख्या बरादर आठ कौने हैं और प्रतेक होना के बढ़े केल के लिए अपर प्रतेक होना के बड़े में लुटेश बहने जाए फ़र किसे बाद हो चुछ तूर्प ते दूसरी बाद फलक को किस ना है फलक वान, टू, ट्री, फोर, फाइट, छे फ़लक है, जितमें क्या हुआ, फैस सामने हमने क्या हुआ, इसी से डॉर्टर से दिखाएगा, यहां तो पीछे का हुआ है, तो किसने को है, फ़लक है, छे, तो छे फ़लक, छे फ़लक, यहां फ़लक के लिए, अब जय भी करोंग की संघ्दा, कितनी होका है? स्ट्हों फूलक कितना है, 6, फोर, कितना भाग कहे रहane है, 1 बठे, 2, हमां अको स्ञळा जाना चता, फोर, कितना हो, 1 बठे, 2, तो 6 बठे को और अब कितना है? 3 आना है, फिटे जी के लाकात है 3, तो फलक केंद्रिक कोस्ठी का केली अवरी करों कि संधी किसे में जाइए फलक केंद्रिक केंद्रिक एक पोस्ठी का केली है के लिए अवर्य अपी कोड़ों की संख्या कोड़ों की संख्या बराबस इतनी हो जाए तीन यह एक इतना हो जाए चार पर्माद के लिए अवर्य कोड़ों की संख्या आज बराबस इतना है तो फुल फुल फुलक के लिए एक पोच्का के लिए अवर्य कोड़ों की संख्या जाए चार पर्माद तो चार पर्माद चार तो फुले गैसे लिए अब आपको अब आपको बाता है हमने आपको बताया कि पहले सीष्ट के अचिश्ट के जलल में कि युटे जलल कि जलल जब कई उनिट से अपस मिलकर एक जलल का तो उससे हम क्या क्या केते हैं यूनित सेल कि जो कलब होते या केण होते एक निशी दूरी पर इश्थितर है ऐसे हो हिंदी में है केते हैं एकंग कोष्ट गाठी से लोगों दो खागों में हमने मद्यिक्त किया यहाथ पहला में था आधे कोष्टका और दूसरा था केंद्रित एकप कुष्ट आधे कोष्टका उसे कहते हैं जिसमें अवी कड केवल कोनों पर वस्ते रेते हैं आधे कोष्टका कहलाती है केंद्रित एकप कोष्टका में अवी कड कोनों के अत्रिक्त किसी अन्य बिंद्र पर उपरती रेते हैं क्या जलाती है केंद्रित एकप कोष्टका को तीन भावों में बाटा गाता है नंबर वन था अंता केंद्रित एक पर उपर उपस्तित रहे तो उसे अंता केंद्रित एकप कोष्टका रहते हैं दुस्वा था फलक केंदे के कोश्च का, फलक केंदे के कोश्च का यह थी, कोई परमाणिया किसी अविकड में, कोई परमाणिया किसी अविकड में, कोई केंदे के अतरिक, कोई परमाण उसके फलकों पर उपसित रहता है, तो उसे देते हैं, फलक केंदे के कोश्च का, तिस अलग दो फल्कों के मद में ओपस दित रहता है उसे अंताय क्यादे का कोष्ट का लिए हम अब ही गड़ों की समय का दिया अब आज एक कोष्ट का के लिए हमने अब ही क्यान का लिए आज एकर कोष्ट का कि इसे बोतल सिची दी कि सिची ती कि सेंटर कुबिक पें एक तोस्या में अब ही पड़ों तिरिया शिदि निया और एक करों तिरिया शिदि निया एक पड़ों और शॉर्ण केंवे एक कोष्ट का में एक कोष्ट का में वर क्या यह सिर्ण को रिए बोतल कि इसको बुदे हैं एक क्यों व्यक्या शॉर्ण कि इसमें पना पने प्रिकल . अब यह प्रण प्रिकल कि प्रिकल्न ही थे 4 3 & 1 अंदा कैर्णित एकरप्व फोस्ट का अंता केसे एक पौस्ट का में पार्माणों की संख्ञार इसथी कि निकले थी..2 2 ф 2 निकले थी.. ये 2 पार्मा Film Südv यह चीज होगे आपका साठ़्ाय पिरिया लोता अब आपका छेठेर का है फेरा फोसु वस्ता și प्रूस्ता में क्ष्टेत और ओस का थी आँथे यूद है कीसे कि सब आपको संचाए उसके बागा में इस टींड क होडेस व worn किस्ट। की चार्थियू को करते हैं फ़ल्कश्डियोस का है utilizar नियुका ह्S अब उसके लिए आगों डिवाइड के आगा तो अब वही कड़ों की संख्या कैसे लिकाले जाती है यह आपको बता है आज के लिए इस वीडियो में इतना ही आपको अगले नेश वीडियो में फिर से मितना है